अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में मांग बढ़ने से इस बार नरमा कपास की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी के आसार। जी हां, शायद यही कारण है कि कल नरमा और कपास के भाव में अच्छी खासी तेजी देखी गई। कल नरमे का भाव चौरासी सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को छू गया। ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है जब नरमा अपने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP से तकरीबन ढाई हजार रुपये प्रति क्विंटल ज़्यादा बिक रहा है। इससे पहले कभी कॉटन की कीमतें सतहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल से पार नहीं गई। दस साल पहले 2011 में नरमे का फसल सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को पार कर गई थी, जबकि 2014 में इसका अधिकतम भाव सड़सठ सौ चौदह रुपये रहा था। किसानों को उम्मीद है कि बहुत जल्द नरमा कपास के भाव दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को पार कर जाएंगे। हालांकि ऐसा पहली बार हो रहा है जब नरमा और कपास के भाव इतनी ऊंचाई पर हैं, लेकिन प्रोडक्शन काफ़ी कम रहेगा। इस बार कॉटन की बम्पर फसल होने की उम्मीद थी, लेकिन फसल में कीड़ा होने और बेमौसम बरसात ने किसानों के सपने चकनाचूर कर दिए। भाव बीते साल से जरूर अधिक किसानों को मिल रहे हैं, लेकिन प्रति एकड़ उत्पादन काफ़ी कम रहने के आसार। ऐसे में अब किसान भाइयों को सिर्फ अच्छे भावों से ही उम्मीद है कि कुछ न कुछ भरपाई हो पाए। शनिवार को राजस्थान की मंडियों में नरमा के भाव चौरासी सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को पार कर गए, जबकि हनुमानगढ़ में नरमा बयासी सौ रुपये, सिरसा में अठहत्तर सौ इक्कीस रुपये। इसके अलावा पंजाब की मंडियों में नरमा के भाव छिहत्तर सौ से लेकर इक्यासी सौ रुपये प्रति क्विंटल तक रहे। मिल मालिकों व मंडी आड़तियों की माने तो आने वाले दिनों में नरमा कपास के भाव में काफ़ी अच्छी तेजी के आसार हैं। ऐसे में यदि भाव दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल स्तर के पार कर जाएं तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ऐसे में किसान भाई कॉटन की फसल को बेचने की जल्दबाजी न करें और अपनी ज़रूरत के अनुसार फसल के तीन से चार भाव में बेचें। Thank you.